Asian Games दो हज़ार तेईस में भारत ने एक बार फिर इतिहास रच दिया है। आज तीसरे दिन भारत ने एक और गोल्ड अपने नाम कर लिया है। ये मेडल उस खेल में भारत के खाते में आया जिसमें भारत ने पिछले इकतालीस साल से गोल्ड नहीं जीता था। भारत ने उन्नीस सौ बयासी के बाद आप पहली बार घुड़सवारी में स्वर्ण पदक जीता है। सुदीप्ति हाजेला, दिव्यकीर्ति सिंह, हृदय छेदा और अनुश अग्रवाला भारत के लिए ये गर्व का पल लेकर आए हैं। इन खिलाड़ियों के गोल्ड जीतने के कुछ ही देर बाद भारत ने इसी खेल के सिंगल इवेंट में एक सिल्वर मेडल और एक ब्रॉन्ज मेडल भी जीता। ये उन्नीसवें एशियन गेम्स में भारत का तीसरा गोल्ड है। इससे पहले भारत ने एक गोल्ड शूटिंग और दूसरा महिला क्रिकेट में हासिल किया था। अब टीम इंडिया के पास कुल चौदह मेडल्स हो गए हैं, तीन गोल्ड, चार सिल्वर और सात ब्रॉन्ज। भारत मेडल टैली में छठे स्थान पर है।